दोस्तों, एक ऐसा फीचर जो कि व्हाट्सएप यूज़र को बहुत दिनों से जिसका इंतज़ार था, वो था चैट लॉक का फीचर। और अभी चैट लॉक का फीचर जो है वो व्हाट्सएप में आ गया और आप इसे बड़ी आसानी से यूज़ कर सकते हैं। क्या क्या स्टेप फॉलो करना है आपको सब कुछ आपको इस वीडियो में पता लगने वाला है। तो चलिए दोस्तों फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको जाना होगा अपने प्ले स्टोर पर और प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको अपने व्हाट्सएप को अपडेट कर लेना है। अगर आपको यहाँ पर ओपन की जगह अपडेट का ऑप्शन लिखा हुआ आ रहा है तो आपको सिंपली उसे अपडेट कर लेना है। अपडेट कर लेने के बाद आपको सिंपल अपने व्हाट्सएप को ओपन करना है। व्हाट्सएप को ओपन करने के बाद आपको सिंपली जिस भी चैट को लॉक करना है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर ये जो चैट है मुझे इसको लॉक करना है, इस चैट को जो है मुझे लॉक करना है, तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना, इसके प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करना है। यहाँ पर जो सर्कल का ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ नीचे आप देख सकते हैं कि आपको चैट लॉक का ऑप्शन मिलेगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि चैट लॉक का ऑप्शन जैसे आपको मिल जाएगा तो आपको कोई भी सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं है अपने व्हाट्सएप में। ये फीचर डायरेक्टली अवेलेबल है, आपको सिंपली प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करके आप किसी भी चैट को लॉक कर सकते हैं। तो यहाँ पे चैट लॉक के ऑप्शन पर क्लिक कीजिए, यहाँ पर फिंगरप्रिंट का ऑप्शन है, इसको ऑन करके यहाँ ओके पर क्लिक कर दीजिए। फिंगरप्रिंट आपको लगानी पड़ेगी और यहाँ व्यू पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी जो चैट है वो लॉक हो जाएगी। यहाँ पर अगर हम बैक जाते हैं तो आप देख सकते हैं कि अब यहाँ से वो जो चैट थी वो गायब हो गया और यहाँ ऊपर एक ऑप्शन आ गया है लॉक्ड चैट का। आपको सिंपली इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आप देख सकते हैं कि आपके पास ये जो चैट है वो लॉक हो चुकी है। अब ये लॉक चैट के ऑप्शन में अगर अब आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये चैट जो है पूरी तरीके से खुल जाएगी। ये चैट लॉक का ऑप्शन जो है वो अब अवेलेबल हो चुका है। बस इसमें यही दिक्कत एक मुझे लग रही है इस टाइम पर कि जो चैट लॉक का फीचर है वो आपको हर बार ऑन करना पड़ेगा। मान लीजिए कि मुझे जो है ये वाली जो चैट है इस वाली चैट को भी लॉक करना है, तो इसके लिए मुझे वापस से यहाँ पे प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करके पूरे प्रोसेस को दोबारा करना होगा। इसको भी अगर करना है चैट लॉक में तो मुझे इसके लिए फिर दोबारा वही प्रोसेस जो है वो दोहराना पड़ेगा। यानी कहने का मतलब कि कोई ऐसा जो है ग्रुप वाला ऑप्शन अवेलेबल नहीं है कि जिसमें हम सारी चैट को एक साथ सेलेक्ट करके फिर उसको लॉक कर सके, तो ये ऑप्शन अभी अवेलेबल नहीं है। सो आई होप दोस्तों आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। Meet in the next video, till then take care, bye.